रुईया एग्रफार्म में आपका स्वागत है कोई भी व्यक्ती जमीन क्यों खरिता है? हर व्यक्ती अपनी खुद की जमीन चाहता है जिसे वो अपना कह सके जिसकी कीमत अप्रिशेट हो और जिससे अच्छा मुनाफा हो शहरी जिवन से निरस हुए व्यक्ती कुछ समय दूर ग्रामिन शेत्र में प्रकृति की गोद में स्थित अपने सेकेंड होम में शान्ती से वक्त गुजाना चाहते हैं और उसी वक्त अपनी जमीन से खेती करने का मजा भी लूटना चाहते है और फलो और सबजियों को उकते वे भी देखना चाहते हैं तो ये मोका आप लोगों के लिए लाए है रुया एग्रो फार्म्स आपके लिए हम भारत में एक नया कॉनसेट लाए है और्गनिक एग्रिकल्चर प्लॉट्स का जिसे हम फ्रूटवाडी भी कह सकते हैं इस ओर्गनिक फार्म्स प्लॉट्स की मार्केटिंग इंडिया प्रोपर्टी मार्केटिंग कमपनी के द्वारा की जा रही है वर्ल्ड में सबसे बेस इन्वेस्टमेंट जमीन का टुकड़ा ही होता है आईए अब हम आपको इसके कारण बताते हैं जमीन एक बहुत प्रोफिटेबल इन्वेस्टमेंट है सबसे सेफ इन्वेस्टमेंट है सबसे आकरशक और सबसे ठोश संपत्ती है जमीन में एक और फायदा है जमीन का रेट दिन प्रती दिन बढ़ता जाता है और आप उसे साथ ही साथ इस्तिमाल भी कर सकते हैं लेकिन अगर आप शेयर या बैंक में पैसा इन्वेस्ट करते हैं तो शेयर या बैंक की सर्टिफिकेट को आप यूज नहीं कर सकते यदि आप मन की शांती एवं लॉंग टम इन्वेस्टमेंट चाहते हैं तो आप निसंदेह जमीन खरीद सकते हैं जमीन में इन्वेस्ट करना ये कोई नई बात नहीं है सालों से पुरी दुनिया देख रही है कि जमीन की कीमत हमेशा बढ़ती ही जा रही है भगवान ने जमीन बनाना बन कर दिया है और जमीन दिन प्रति दिन ग्लोबल वार्मिंग के कारण कम होती जा रही है इस कारण भी जमीन के भाव बढ़ते हैं जमीन के भाव जोना चांदी शेयर बाजार के भाव की तरह कभी गिरते नहीं है आज Construction Industries से भी अधिक मुनाफा Land Banking में है हर वक्ती अपनी जमीन इसलिए चाहता है कि वो समय की मांग के अनुसार उससे मुनाफा कमा सके और वो घर भी बना सके आपको तो पता ही है कि Construction Industry में कितना प्रॉफिट है लेकिन हम आपको बताना चाहते है कि Land Banking में उससे भी ज़्यादा प्रॉफिट है इसलिए बड़े बड़े बिल्डर भी आजकल बड़ी बड़ी लैंड में इन्विस्मेंट कर रहे है आपकी Second Home की इच्छा भी आप पूरी कर सकते हो अमिर्खान के सब्ते में उजयते प्रोग्राम से हमें Organic Farming करने की प्रेणा मिली है और Organic Farming से होने वाले फायदे का भी पता चला है और इसके बाद हमने Organic Farming करने का decision लिया है अब हम आपके लिए Organic Farm Plot का प्रोजेक्ट लाए है इस प्रोजेक्ट में हमने फल और सब्जिया हो गई है और वो भी नैच्रल तरीके से इस खेती में हम Chemical Fertilizers, रासाइनी खाद और Pesticides कीट नाशक दवा का इस्तिमाल नहीं करेंगे रुया Agro Farm की इस योजना की विशेशता यह है कि यह सब्जिया एवं फल, हर्टी कल्चर, एक्सपर्ट की देख रेक में उगाए जाएंगी सत्यमेयो जयते प्रोग्राम में हमने देखा है कि कैसे किसान बहुत ज़ादा Chemical Fertilizer और Pesticideside का उपयोग करते है या फ्रूट का कलर या साइज को आकरशित बनाने के लिए इंजेक्शन का इस्तमाल करते हैं और उससे स्वास्ते पर होने वाले भायानक नुपसान को भी पूरे भारत के लोगों ने देखा है हमारे यहां रुया Agro Farm में Chemical Fertilizer Pesticideside के बगैर Natural तरीके से या Organic Fertilizer से फल सब्जिया उगा के हमारे प्लॉट के ग्रहकों का या उनके परिवार के स्वास को अच्छा बना रहे है रुया Agro Farm की इस योजना की एक और विशिशता यह है कि सब्जिया एवं फल हर सब्तां आपके घर पहुचाए जाएंगे और जब भी आप अपने हरे भरे Farm में जाएंगे और ताजी सब्जिया और फलो को अपने हातों से तोडेंगे तो जो आनंग आपको आएगा जो खुशी आपको मिलेगी वो आप कितने भी पैसे खर्च करके वो खुशिया नहीं खरीच सकते उनमें जितने भी एने प्लोट देखे हैं उनमें देखा है कि वो सब बैरन यानि की बंजर भूमी हैं और सामन्य तोर पर एने प्लोट छोटे साइस के होते हैं जिस पे आपको बंगला बनाने के बाद बहुत कम जगा बचती हैं तो आप शहर से दूर second home के लिए जाते हो और वहाँ पे पाते हो एक और concrete जंगल तो आप शहर के concrete जंगल से second home के concrete जंगल में आजाते हो आपका हरियाली का पूरा मकसद ही खत्म हो जाता है लेकिन आप रुया एग्रो फार्म में 11,000 स्क्वेर फिट की फ्रूट वाडी पाते हैं जिसमें आप और्गैनिक फल सब्जियों का आनन उठाते हैं और आपकी जब मर्जी हो तब आप अपना बंगला बना सकते हैं बंगला बनाने के बाद भी आपके पास बहुत बड़ी जमीन फ्रूट वाडी के लिए बच जाती है एक बार एने प्लॉट खरीदने के बाद आप उसे भूल जाते हो लेकिन रुया एग्रो फार्म आप सालों तक नहीं गए तो भी आप रोज अपने फार्म में उगी हुई फल सबजिया खाके उसके याद आपको आती रहीं आपके जमीन पर अलग-अलग वराइटी के फल फ्रूट के पेड़ पौधे उगा रहे हैं जिससे की आप सारी वराइटी का आनन उठा सको मौडन जिन्देगी में हमारे बच्चे नैचरल लाइफ को भूलते जा रहे हैं वो लोग टीवी, मोबाइल, वीडियो गेम्स पर ही अपना समय बिता रहे हैं रूया अग्रो फार्म खरीदने के बाद आप उन्हें फार्म पर ला सकते हैं उनको प्रकृति कैसे काम करती है तो आप उन्हें लाइफ प्रत्यक्ष दिखा सकते हैं और बच्चे भी नैचरल जीवन का आनन उठा सकेंगे जब आपके बच्चे आम या चिको के पेड़ पर चड़ेंगे तो आपको असीन खुशी प्राप्त होगी आपका इन्वेस्टमेंट रोज बढ़ रहा है तब आप अपने दोस्तों वरिश्दारों को अपने फार्म पर ले जाते हो वो भी आपकी फ्रूट वाड़ी देखकर बहुत आनन्दित होगी इस मौडन जमाने में दुनिया ग्लोबल वामिंग के दुश्परिनामों को छेल रही है जैसे बद्रिनात के दार्शनिक स्थलों पर हुई तभाई ही आज तक हम भूल नहीं पाए है ग्लोबल वामिंग आखरी मुकाम तक पहुच गए है पेड लगाकर आप ग्लोबल वामिंग कम कर रहे हैं पेड लगाने से बारिश भी बहुत अच्छी होती है आपकी जमीन का टेंपरिचर बाजू वाली जमीन की टेंपरिचर से बहुत ही कम होता है बोरीवली से मनोस साइट अवंदे विले जाने के लिए बोरीवली के बाद दहिसर टोलना का वहां से सिथे मुंबई एमदाबाद हाइवे पर विरा स्टेशन से आगे जाते है तो दुर्वेश गाव आता है आगे अनाम होटल से राइट टर्न दुर्वेश गाव से 14 किलोमेटर डिस्टन्स पे साइट है पूरे रोड से बाजु में फैतरना रिवल लग कर बहती है जो की रुईया आगरो फार्म तक लग कर बह रही है अब आपको दिखा रहा है दहिसर चेकना का जो बोरीवली के बाद आता है वहां से अवंधे विलेज मनोर कैसे पहुँच सकते हैं यह डिस्टन्स 84 किलोमेटर का होता है करिब देड़ घंटे का समय इसके लिए लगता है दहिसर से जाते हैं तो विरार का हाईवे क्रोस करके आगे जाते हैं मनोर चंक्शन से राइट टर्न फिर नदी के ब्रीच को क्रोस करके अवंधे विलेज पहुँचते हैं यही पर रुई आगरो फार्म है अब हम आपको लोकेशन सैटलाइट इमेज दिखा रहे हैं यही है वो जमी जो आपके लिए बनी हैं अब आपको बताते हैं भीवंडी से अवंधे जाने का रास्ता भीवंडी से वाड़ा जाने वाले रोड पे बीच में कुडूस आता है वहाँ से लेफट अन लेते हैं तो आप अवंधे विलेज पहुच जाते हैं यहां तक का सफर आपका करीब 50 किलोमेटर का होता है याने कि करीब 1 घंटा 16 मिनट आपको समय लगता है अभी आप सैटलाइट इमेज के साथ रुया अग्रोफार्म के जमीन का नक्षा देख रहे हैं और इस तरफ से नदी हमारे प्लोट के करीब से बह रही है यहां चार प्लोट में हमारा कलब हाउस आएगा और यहां से हमारे प्लोट में से ही गौवर्मेंट रोट जा रहा है उसी रोट के करीब हमारे ये सारे प्लोट है आएए अब हम आपको मिलाते हैं हमारे प्रपेटि कंसलिटन डेभूती जैन से मैं इन्वेस्टरों को उनकी जरूरत के मुताबिक लैंड दिलवाने का काम करता हूँ हमें अगर सेकेंड होम के लिए जमी इस प्रकार से होनी चाहिए वो प्रकृति के बीच में हो जैसे कि पहाड, नदी, चारो तरफ, हर्याली फर एक्जांपल, बहुत सारे पेड, फल या फूल, बारा महेनों बहने वाली शान्त नदी होना चाहिए दुसरी चीज़े, जैसे कि मंदिर, जिससे कि आसपास का वातावरन पॉजिटिव बन सके लोग तेज रफ्तार के जिन्दगी जीते ठक चुके हैं और उनको विकेंड पर प्रकृति के करीब आने की और रीजनरेट होनी की इच्छा होती हैं जो की शेहरी जिन्दगी में नहीं मिलती रुया एग्रोफार्म के चारो तरफ बहुत ही सुन्दर पेडों से पूरी तरह से ढके हुई पहाडिया हैं फल्फूर्ट के अंदाजित 15,000 पेड़ तो हम खुद ही लगा रहे हैं वेतरना रीवर भी हमारे रुया एग्रोफार्म को टच करके लगातार बहती रहती हैं और अपनी जमीन नदी के बहाओ के उच्चितम स्तर से बहुत उपर है रुया एग्रोफार्म हमने हाईवे से केवल 14 किलोमेटर दूर ही सिलेक किया है रुया एग्रोफार्म पालघर रेलवे स्टेशन से केवल 30 किलोमेटर की दूरी पर है अपनी साइट तक स्टेट ट्रांसपोर्ट की बस, शेरिंग रिक्षा यानि की टमठम भी रुया एग्रोफार्म तक जाते हैं जमीन के पास गाह होना हर तरह से लाबदायक होता है अपनी जमीन के पास सुन्दर अवंधे विलेज है जहां पर 500 शांत्रप्रिय लोग रहते हैं जिनका मुख्य व्रवसाय खेती है अपने प्लोट के लिए हाइवे से टरन मारते है तो दूरवेश के टरनिंग पर सुन्दर जैनमंदिर भी है रुया एग्रोफार्म की जमीन 12 लाख स्क्वेर फीट में फैली हुई है इस प्रोजेक्ट में करीब 11,000 फीट के फार्म प्लोट बना रहे हैं रुया एग्रोफार्म के प्रत्तेई प्लोट वास्तू के अनुसार बनाया गया है प्लोट के लिए प्रॉपर अप्रोच रोड बनाया है स्टील गेट 10,000 लिटर पानी की ट्रीप सिस्टम यानि की हर पेड और सबजी के पौधे के लिए भून भून से सिचाई की व्यवस्था माली के रहने के लिए 10 बाई 10 का रूम भी हर प्लोट में है हर प्लोट की खेती के आउजार हम प्लोट में दे रहे हैं हर प्लोट में करीब 84 लॉंग टर्म ट्री लगा रहे हैं ये पेड 15 फीट बाई 15 फीट के बीच में आएंगे और जब तक ये पेड बड़े नहीं हो जाते तब तक हमारे पास यह जमीन खाली पड़ी रहती है इसलिए इन पेडों की इंटर क्रॉप में केला पपया जैसे 70 पेड लगा रहे हैं जो की 9 मेहने से फल देना चालू करेंगे और हम 3 साल तक के फल ले पाएंगे और इसके बाद हमारे लॉंग टर्म ट्री भी वड़े हो जाएंगे और उनके बीच में जगा भी नहीं बचेंगी और लॉंग टर्म ट्री फल देना शुरू कर देंगे तीन साल तक इन क्रॉप से फल आएंगे और इसके बाद long term tree से फल आएंगे और हमने आपको जो plot पर fencing दिये है plot की security के लिए 236 दूरिया दूधी के बेल लगाएंगे जिनको हर सब्ता आपके घर पहुचाएंगे और सबजी 2240 feet में लगाएंगे उसमें करीब 1500 पौधे आएंगे वेजिटेव लोगने के लिए केवल एक से तीन मेहने का ही समय लगता है हर plot के लिए हम एक माली भी fix पगार पर रखेंगे जिनका काम होगा plot और paid पौधों को maintain रखना खाद, पाने देना, सबजी, फल तोड़ना और हर सब्ता delivery agency को फल सबजी की basket भर कर देना रात के लिए हमने common security के लोग भी रखे हैं जो की माली के सोने पर सारे plot की security करेंगे और आपके फल फ्रूट की delivery के लिए हमने delivery agency को contract दिया है जो समय समय पर आपके farm में ओगे हुए फल सबजीयों को आप तक समय पर पहुँचाएंगे अब हम आपको plot के साथ जुड़ी हुई common facility के बारे में बता रहे हैं जैसे की full time हर्टी कल्चरिस्ट हमने रखे हैं जिनका काम होगा कि आपके पेडों में लगने वाली बीमारी को ढुनना और उसका organic pesticide से इलाज करना ज्यादा ग्रोथ के लिए organic खाद के सही इस्तेमाल को देखना माली को खेती के बारे में समझाना सारे agriculture system को natural तरीके से चलाना हम plot पर consulting हर्टी कल्चरिस्ट भी रख रहे हैं जो की महिने में दो बार पूरे दिन के लिए विजिट करेंगे जिनका काम होगा नए नीट टेक्निक्स फुल टाइम हर्टी कल्चरिस्ट को बताना और पेडो की बिमारी के नए इलाज बताना हम हमारे plot में गनेजी का मंदिर भी बना रहे हैं जिसके दर्शन से आपका कल्यान हो और अब हम वाटर एक्सपर्ट से पानी की व्यवस्था की जानकारे लेते हैं मैं यह देव इंदरशा देव एंटरफ्राइजर से हमने आपके 30 एकर यानि 96 प्लॉट के लिए हाइडरोनोमेटिक वाटो कंट्रोल वाटर सप्लायर सिस्टम इंस्टॉल किये है स्टैंडबाय प्रोविजिन के लिए नदी में भी 5 लाट लीटर पर अडे के इसाफ से पंसे इंस्टॉल किये गए हमें इस प्रोजेक्ट में दोनों मोरिम से जो पानी मिला है वो एगरिकल्चर के लिए बहुत ही उप्यूपतर है हमने डिजर्ट जनरेटर सेट का भी प्रबत किया है ताकि कभी पावर जाता भी है तो भी नदों में लगाता पानी आता रहे खेती के लिए ले गई सरकार से पानी के लिए बिजली उसके लिए केवल सतर पैसा ही देना हो और हमने आपका वोर्बेल और फंप इस प्रकार इंस्टॉल किया है कि जिससे आपका बिजली का बिल कम से कमाए सारे प्लॉट में प्रेक्षर से पानी मिलने के लिए हमने प्रेक्षर पॉंप इंस्टॉल किये हैं अब हम आपको ड्रीप सिस्टेम एक्सपर्ट से मुलाकात कराते हैं उनका नाम है मिस्टर प्रशान जाद हो मैं प्रशान जाद हूँ कोठारी आईरिक्षर से हम लोग आईरिकल्सर के लिए ड्रिप सिस्टेम मैनुफाक्चर करते हैं और रिप्वाइमर के साब से जगव जगव जाकर इंस्टिलेशन भी करते हैं गिर्फ सिस्टम से पानी टारेक रूट जोल में मिलता है जिसके वज़े से पानी की बचचत होती है और unwanted crop या ग्राज भी नहीं उखते और उन्हें कट करने के लिए जो labor charge लगता है उसकी भी बचचत होती है Drift System के वज़े से पेड़ को पानी उतना ही मिलता है जितना उसे ज़रूरत होती है और पानी की बचत के वज़े से आपका electricity बिल भी बचता है Rooia Agrofarm ने हमसे Automatic Machinery भी ली है जिसके वज़े से किसी आगली की ज़रूरत नहीं रहती कि वो प्लान्ट को बंद या चालू करें टाइमर के हिसाब से पानी अपने आप बंद या चालू हो जाता है टोटल प्रजेक्ट के लिए Rooia Agrofarm ने हमसे Fertilization Machinery भी ली ही है जो Drill System को चोकात पूने से रोपता है हर पेड पौदों को Organic Fertilization भी जर्वात होती है तो Rooia Agrofarm ने हमसे वो मशीन भी ली ली है जो हर पेड पौदों को Organic Fertilization सप्लाई करता है यह हमारा Sample Plot का मॉडल है जिसकी साइज 45 feet by 240 feet है जिसका Total Square Feet 11,000 होता है यहाँ आपका 15 feet का gate है Entrance पर यहाँ पर एक पेड है और यहाँ पर भी पेड है लेकिन सर्वेंट रूम नहीं दिखता था इसलिए हमने पेड नहीं लगाया यह सर्वेंट रूम है अब हम आपको मिलाते हैं हमारे Agriculture Consultant से जिनका नाम है Mr. Gautam Anil Patil नमस्ते मैं Gautam Patil मैंने Bachelor of Science in Agriculture की डिग्री ली है मैं 10 साल से नसरी फॉर्म का व्योशाय कर ला हूँ और मेरी कमपनी का नाम है केसर नसरी आल फॉर्म मैं रुया अग्रो फॉर्म में Agriculture Consultant हूँ मैंने रुया अग्रो फॉर्म की मित्टी को लैबरोटरी से टेस्ट कर लिया है जो खेती के लिए अत्यांत उपजाऊ है रुया अग्रो फॉर्म का बोर्वेल का पानी हमने लैबरोटरी से टेस्ट कर लिया है जो की खेती के लिए अत्यांत उपरियुप्त है हमने full team हर्टी कल्चरिस्ट 24-hour site पर ही रखा है जो की forms labor माली को guide करके फल और सब्जियों का maintenance करवाएंगे हम लोग full time हर्टी कल्चरिस्ट को new technology और new method की जानकारी देंगे हमें लोगों के प्लाट का काम future maintenance के लिए दिया गया है हम लोग महिने में site पर दो दिन विजिट करेंगे हम लोग full time हर्टी कल्चरिस्ट को new technology और new method की जानकारी देंगे जिसे की रुईया एग्रोफर्म की अच्छी तरह से growth हो हमने अलग-अलग variety के fruits and vegetables लगाया है जिसे की आपको अलग-अलग variety के fruits खाने को मिले और कोई एक fruit की अधिक मात्रा में ना मिले अब हम आपको मिलाते हैं हमारे दूसरे अग्री कल्चर कंसल्टेंट से जिनका नाम है Mr. साफल्य नरेंद्र थोरात नवस्टार मेरा नाम साफल्य थोरात है मैंने bachelor of technology in agriculture engineering की डिगरी दापोली उनिवस्टी से की है अग्री कल्चर कंसल्टेंटर्शी का सुनेयर मौका मिला जिसमें इस्पर्टाइज और अपने अनुगाओं के अधार पर मैं आधनिक दखनीब यूज करके ज्यादा पर्षिंग करूंगा और जमीन बुसंदर वाना होगा हमने रुया एगरो फार्म में डिराफ्टिट याने कलाम के पर रिप्यूटिड नर्सरी और क्रिशी विद्याने से लेके लगाए और लियोटेक लेबरोटी से के लेके टिस्यू कल्चर प्रांट की है ताकि ज्यादा उत्पादन मिल सके और अच्छी कौलिटी मिल सके केमिकल फार्टिलाइजर से कित्ती वाली जमी जो 10-15 सलाओ मंज़र हो जाती है इसका करण है इस करण के नीचे जीव जन्तू प्रेड़ो बने में शायक होते हैं इस प्राटिलाजर से नश्ट हो रहे हैं जिससे जमी के नीचे रहने वाले जीव जन्तू हच्पोस्ट हो जाते हैं और अच्छी क्वालिटी और ज्यादा प्रोटिक्शन मिलता है इसके लिए हम फार्म यार्ड मैनुवर याने गोवर पकरी की लेड़ी और नीम केट का उव्योग कर रहे हैं हमने आपकी खुशियों को धान में रखते हुए रुया विलेज क्लब एंड रिसॉर्ट की मेंबर्शिप फ्री देने का निरने लिया है और ये कलब रुया एग्रोफार्म के बगल में ही बन रहा है इस कलब में आपको 21 नाइट्स फ्री स्टे करने को मिलेगा और कलब की सारी फैसिलिटी भी यूज करने को मिलेगी और सारी चार्जेबल फैसिलिटी डिसकाउंटेड रेट पर मिलती है ये कलब फैसिलिटी आपको करीबन एक साल के अंदर शुरू हो जाएगी रिजोट में आपको बहुत सारी फैसिलिटी मिलने वाली है जैसे कि मल्टी क्विजिन रेस्टरेंट, स्वीमिंग पूल, कलब हाउस, टेबल टेनिस, चेस, जीम, रेंड डान्स फैसिलिटी, बैडमिंटन कोर्ट, बास्केट बॉल कोर्ट, लैंड्सकेप गार्डन, चिल्डरेन प्ले एरिया, हॉस राइडिंग, एक्जोटिक आमपल कार, पार्किंग काप, आप खुद का फार्माउस या बंगला जब भी चाहे तब बना सकते हैं, आपको तो मालूम ही है कि एक बंगला बनाने में करीब फरनीचर के साथ कम से कम 30 लाग रुपे का खर्चा आता है, हो सकता है कि आप बंगला कुछ समय रुपके रेने के बाद, प्लॉट पर रहने की उल्जानों को दूर करने के लिए, टेवलेपर ने केबल आपके लिए अवंदर रिसॉर्ड एवं क्लब की मेंबर्शिप का अरेंज्मेंट किया है, जहां पर आपको 21 नाइट्स का फ्री स्टे हर साल बार बार मिलता है, यह बेनिफि बिलकुल मुक्त है, केवल आपको यूटिलिटी चार्जेस रुपए 500 भरने होंगे, आप 21 नाइट्स को किसी भी कॉम्बिनेशन में उपयोग में ले सकते हैं, अगर आप एक्स्रा नाइट्स चाहे तो आप डारेक्ली रिसॉर्ट में पेमेंट करके ले सकते हैं, आईए, अब हम मिस्टर महिश शर्मा एंड मिसेश स्मीता महिश शर्मा से बात करते हैं, नमस्ते, रुई अगरोफॉम ने एंविर्मेंट को बचाने के लिए, बहुत अच्छा कदम रहा है, रुई अगरोफॉम हमें 11,000 स्केर फिट जगा देता है, और जो कि ये बहुत बड़ी स्केर के लिए जमीन है, और इसमें भेली कर सकते हैं, बेड भी लगा सकते हैं, और रुई अगरोफॉम पेर साथ के साथ हमें रेडिमेट लगा के भी दे रहे है, ये इतिव जो करते हैं, रेडिमे स्टेशन, राइबे, उर्बर स्टेट में हम फैंपूल इसमें पास करता और जो बच्चों की ठेली का अज़ायमेट है यहां पर बहुत बढ़िया है और यहां पर हमें फुल फर्मीष्ट कॉटेज जो है वे भूफ और फुली जो है हमें फिलब की सब्धी तरह की स्रीजाये उपलब हैं हमें सबसे बहुत बहुत प्वादेगे तरिके से खेती करने से कम और इसका प्यादा मुझे भी और तत्री के सभी लोगों को यह बहुत बढ़िया प्लान है रुया एक्रफॉम को मैं सल्यूट करता है यह जो जोड़े हैं में नदी और पहार की बित्रो फास है जो कि बहुत ही समस्दारी वाला की सिजन है जो की लोकेशन बहुत पसादा है आईए अब हम वास्थू कंसर्टेंट मिस्टर तुशार दावडा से मिलते हैं नमस्कार मैं तुशार दावडा रुया एक्रोफॉम्स में वास्थू और फैंक्सुई का कंसर्टेंट हूँ रुया एक्रोफॉम्स में जो भी प्लॉटिंग की जाती है तो उसकी बास्थू और फैंक्सुई बिधी से पूरी तरह से चार्च परक करने के बाद में ही प्लॉटिंग करते हैं किसी भी प्लॉट के चारो दिसाओं का साइप साइज क्या है किस किस डायरेक्शन में किस तरह से मेंगेट आएगा उसका साइज क्या रखना चाहिए किधर आपका बंगला बनेगा तो यह सारी चीजों का ध्यान रखते हुए प्लॉटिंग करते हैं और परफेक्टली मेजरमेंट के साथ में उसको हम सर्टिफाइ करते हैं तो यह क्लियर है कि जो भी प्लॉटिंग या प्लॉट्स आप लेने जा रहे हैं तो पूरी तरह से वास्तू फैंसुई विधी से चार्च परताल करने के बाद ही सर्टिफाइड किया जा रहा है आईए अब हम डॉक्टर से बात करते हैं कि उनको हमारा प्रोजेक्ट कैसा लगा नमश्कार मैं डॉक्टर हो आपने कावर्ट तो सुरी होगी अगर आप हेल्थी हैं तो आपने जिन्दिगी और वेल्थ को अच्छे से इंजोई कर सकते हैं अगर आप नेचुरल और फ्रेश फ्रूक्शन वेश्टिवल्स खाते हैं तो आपकी जिन्दिगी का सही दिसाब में पहला मैफूर गदम साबत होगा दूसरा कदम है कि आप प्रकृति के साथ ज्यादा ज्यादा बक्त बताओ जिस्ते कि वह आपकी खराब सैज्स को अच्छे से मजबूत कर सकें और रिपेर कर सकें रुईया एग्रोफार्म जहापर सबसे जादा प्रकृति के करीब लाता है और उन्हें पेड, पौधो, सबजी, फ्रूट्स, बटरफ्लाइज, बर्ट्स के बारे में भी सीखने और समझने को मिलता है और समझने के लिए मौझूद है हमारे हार्टी कल्चरिस्ट जो की फार्म पर फुल टाइम अवेलेबल है और बच्चों बड़ों को फार्म की एग्रिकल्चर टूर कराएंगी आइए अब हम चार्टर अकाउंटेंट मिस्टर विनोथ अरुनवाल जी से बात करते हैं अग्रिकल्चर इंकम आज के इंकम टेक्स कानून के हिसाब से टेक्स फ्री है आप इसे अपने Chartered Accountant से भी पूछ सकते हैं Land में Investment करना सारे Investment से अच्छा Investment है आईए हमारे कानुनिस सलाकार से बात करते हैं नमस्कार, मैं अडोकेट नरेंदर शुपला हूँ Developer का टाइटल और Confirmary Party का टाइटल Clear और Marketable है Confirmary Party का नाम साथ बारहने की टाइटल डाकुमेंट पर दिखता है आपका प्लोट परचेस का पेमिन करने के बाद में आपके नाम पर डाकुमेंट एग्जुकेट कर दिया जाएगा और आपके नाम पर रेजिस्टेशन के बाद आपको टाइटल डीड की कौपी मिल जाएगी इसका मतलब एव हुआ कि आप ही जमीन के मालिक हो गए वाव मैं हमेशा अफ़ालो और विजीटेबल को तोड़ने का मज़ा लेना चाली थी मैं हमेशा दादी थी कि एक प्रपटी में इंवेस्ट करो मुझे बस एक अच्छी जमीन की तलाश थी फिर मैंने प्रपटी एक्टिबिशन में भाग लिया देखा तो बहुत अच्छा रेस्पंस मिल रा था फिर मैं रुईया एग्रोफर्म में विजीट के देखा इससे अच्छा कहा फैसलीटी में सकता है फिर मैं संत्युष्टों के और तूरुंत मुझे ऐसा लगा जैसे मेरे सपनों का स्वर्ख खड़ी दिया है यह जमीन मुझे मेरे पुर्बजों से नहीं मिली और ना ही मेरे फैमिली वाले और फ्रेंज से मिली है मैंने खुद खड़ी दिये यह जमीन और मैं इसको और भी मिल्टेंग करके मेरे फ्यूटर में होने वाले बच्चे को देना चाहिए रुईया एग्रो फार्म के बारे में कुछ सवाल बार बार पुछे जाते हैं जिनके जवाब अब हम आपको दे रहे हैं जैसे कि आपकी प्लॉट का booking amount कितना है हमारा plot पूरा develop होकर ready है और develop plot की पूरी payment एक बार में करनी है अगर जो plot आपने select किया है और वो ready नहीं है तो booking amount 20% देना है और balance payment plot ready होने पर देना है साइट तक पहुचने का नास्ता कैसा है highway से farm तक की 14 km की सड़क ग्राम पज्जाइद की सड़क है जिस पे traffic ना के बराबर है और आप रास्ते के शाहन तवातावरत से होते हुए चार तरफ ग्रामिन नजारों का लब्द उठाते हुए साइट तक पहुच जाते है रास्ते में आपको गाय, बक्रियो, मुर्गियों का चुण भी देखने को मिलेगा जो की आपको और आपके बच्चों को बहुत ही आनन देता है कहीं कहीं पर आपको खड़े भी मिलते है खड़ों पर भी आपकी गाड़ी आराम से जाती है अगर ये सड़क सिमेन कॉंक्रेट की होती तो आपको ग्रामिन परिवेश का मजा नहीं आता था प्लोट मेरे नाम पर कब ट्रांसफर होगा जैसी ही आप फुल एन फाइनल पेमिंट देते हो आपका रेजिस्टरेशन आपके फेवर में रेजिस्टर किया जाएगा और रेजिस्टरी के बाद आपको प्लोट की डाटा डिल मिल जाती है जिसका मतलब है के प्लोट आपके नाम हो गया मेरा नाम साथ बारा पर दिखेगा क्या जी हाँ आपका नाम साथ बारा पर दिखाई देगा मेरे पास agriculture certificate नहीं है तो मैं agriculture जमीन कैसे करें सकता हूँ आप हमारे marketing executive से बात कर सकते हैं agriculture plot पर bank loan मिलता है क्या registration के बाद आप किसी भी bank में loan के लिए apply कर सकते हो वैसे हमारे आप कई सारे bank है जो agriculture land पर loan नहीं देती फिर भी आप bank में inquiry कर सकते हो क्या company हमारे लिए बंगलो बना कर देगी हाँ company ने कई सारे contractor को जोड़ा है जो आपको आपके मन मताबिक बंगलो बना कर दे सकते है बंगलो construction के लिए क्या charges है आप हमारे marketing executive से बात करके rate ले सकते मैं कितने plot का construction कर सकता हूँ हमने ग्राम पंचाय से construction की permission ली है और इससे जाधा details के लिए आप हमारे marketing executives से बात कर सकते क्या मैं अपनी agriculture land को non agriculture land में बदल सकता हूँ हाँ आप बदल सकते हो क्या मुझे 11,000 square feet से छोटा plot मिल सकता है इस project में आपको 11,000 square feet से छोटा plot नहीं मिल सकता लेकिन आप अपने दोस्ट या family members के साथ joint में ये plot ले सकते हो कौन कौन से fruit और vegetables के pot हैं आप लगा के दे रहे हो इस बारे में हमारे website पर आपको पूरी जानकारी मिल जाएगी क्या मैं fruit के pot को change कर सकता हूँ जो plot अभी हमने develop किये हैं उनमें आप change नहीं कर सकते हैं हाँ, vegetables के plot में आप लोग हर तीन मेने में change कर सकते हूँ क्या मैं अपने fruit and vegetables को market में बे सकता हूँ जी हाँ, ये आपकी अपनी संपत्ती है मुझे plot खरीद कर क्या फायदा होगा बैंक में आपको interest मिलता है पर यहाँ आपको interest पर भी interest मिलता है क्योंकि जमीन के rate दिन प्रती दिन बढ़ते जाते हैं और साथ ही साथ आपकी इस जमीन पर fruit के पेड़ भी लगाया जा रहे हैं तो आपकी जमीन की कीमत भी बढ़ रही है और साथ ही साथ डेविडेन के तोर पर organic fruit और सबजिया भी आपको मिल रही है एने plot में आपको यह सारी facilities नहीं मिलती तो यह है ना आपके लिए फायदे का साओधा अगर मुझे मेरी booking ट्रांसफर करनी है तो उसके लिए क्या charges है आपको 2% processing charge देना होगा बस मुझे अगर रुपेयों की जरुवत पड़े तो क्या करना होगा लैंड एक limited commodity है और इसकी दिमान रोज बढ़ती जा रही है एक बार आपने जमीन खरीद दी तो आप पाते हैं free home land with title deal आप उसे market में कभी भी और किसी को भी बेच सकते हो और direct आप ही उसका stamp duty registration करवा सकते हो हमारी किसी भी मदद के बिना मुझे plot बेचना है तो इसमें कोई locking period है या नहीं? जी नहीं, कोई locking period नहीं maintenance charges कितना दिना होगा? maintenance charges जानने के लिए आप हमारे marketing executive से बात कर सकते हैं हमें proposed resort की facility कब से मिलेगी? जैसे ही resort ready हो जाएगा resort company ने बताया है आपको एक साल में ही resort की facility मिलना शुरू हो जाएगा क्या वैतरना रिवर बरसात में safe है? जी हाँ, बिल्कुल safe है क्योंकि हमारी जमीन नदी से बहुत उपर है साइट के आसपास medical facility या ambulance है? हाँ, ambulance है जिसकी पूरी जानकरी हम आपको हमारे website पर दिखा रहे हैं चेक किस के नाम से देना है? चेक आपको Belzio Construction Private Limited के नाम से देना होगा इस project को किस ने develop किया है? इस project को Belzio Construction Private Limited ने डेवलप किया है A14 Rolex Apartment 3rd Floor SV Road Malad Waste, Mumbai 40064 List of total trees on the plot आम के 14 पेर ग्वावा पेरू का एक पेर सपोर्टा चीकू का एक पेर जैक फ्रूट पनस का एक पेर लेमन निम्बू का एक पेर सिता फल के दो पेर वाटर एपल सफेज जामून के 6 पेर चेरी के 2 पेर करवन के 24 पेर कोकोनट नारियल के 6 पेर काला जामून का एक पेर केशुनट काजू के 2 पेर आवला के 2 पेर कडवा नीम का 1 पेर बोगविला के 20 पेर हम आपके plot में enter crop के 70 पेर लगा रहे हैं जिनके नाम है अनानास के आठ पौध है, केली के सत्रा पौध है, पपया के सोला पौध है, सेंग फल के छे पौध है, कडी पत्ता का एक पौध है, डाल चीनी के दो पौध है, लवं के दो पौध है, तेज पत्ता के दो पौध है, प्लावर, पूल के पाच फ्लाट, साड़ साथ ब Goog पॉद है चाहए नार का एक पॉद है मीनी औरेंच संत्रा का एक पॉध है लेमन ग्राश चाय पत् साथ बॉट यानि कि 56.00 पusta बरसाः के मौसम में होने वाले बेल बरसाः के नाम Тोनली यानिकी कुंद्रू के सौ फ़ध है बाटल-गाड लागई के पचास पाफ है फ्लैक पैम्पर कानी मिर्ची के पचास पाफ है मखाई के 6 पाफ है बरसाः को मदसम में 2203.240 sqft नाम भ 408.480 sqft में कुमकुमबर ककडी 248 स्क्वेर फिट में चावली 448 स्क्वेर फिट में स्वीट कॉन मकई 224 स्क्वेर फिट में आपको बता दें के इस प्रोजेक्ट की मार्केटिंग हमारी कंपनी इंडिया प्रोपर्टी मार्केटिंग कर रही है जिसका अड्रेस है 18 by 2 Sainath Road of SV Road next to MTNL Building near Subway Malar West Mumbai 40064 email id ruiyaagrofarm.gmail.com website www.ruyaagrofarm.com contact number 9029063468 telephone number 02228445102 में आपकी काःटिंग 5 minutes man कर दो कर दो कर दो कर दो कि आ कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कि एक बात की और में जाहूँगा जैसे मैं रहा हर्बल मेडिसी एक बहुत बड़ा खेत्रा है वैसे भी और गनिक फार्मिंग पुरे दुनिया के अंदर बहुत बड़ा मार्केट खड़ा हुआ है जो माल रुपिये में बिगता है वोगर और गनीग है तो डॉलर में बिगन लग जाता है और नेपाल एक ऐसी भूमी है जहां यह संभव है भारत में सिक्कीम एक राज्य आपके प्रडोस में ही माना जाएगा सिक्कीम ने पूरा और गनिक स्टेट बना दिया अपने आपको और उसके कान उसका भिश्वा एक नया मार्केट खड़ा हुआ है अगर न उसी प्रकार ने हमने एक प्रणोफ शूरू किया हैं हिंदुस्तान में सौयल हिल्ट कार का üç। हम जानते हैं नेपाल और हिंदुस्तान में नागरिक उक्र arqu protections भी हिल्ट कार नहीं है, लेकिन हम स्वैल हिल्ट कार उख सानों को उसकी जमीन की तबियत कैसी है कुछ बिमारी तो नहीं है विशेस्ताएं क्या है कि इस प्रकार के फसल के लिए उपयोगी है कौन सी दवाईयां वहां नहीं डालनी चाहिए कौन सी दवाईयां ही डाली जा सकती कितना फटिलाजर लेना यह सारी वैग्यानिक तरीके से आगे बढ़ा जा सकता है अगर नेपाल के रूची होगी तो हम सोयल हलकार के इस काम को जो हम हिंदोस्तान में आगे बढ़ा रहे हैं यहां के किसानों को भी अगर उसका लाग मिलेगा तो क्रिशी आधुनिक हो क्रिशी वैज्ञानिक हो उसमें हम बहुत बड़ी मात्रा में उप्योगी हो सकते हैं और मैं चाहता हूँ काने वाले दिनों में इसके लिए आप जुरूर ही कुछ न कुछ सोचेंगे आप सफल हुए तो दुनिया को वापिस लौटने का आउसर मिलेगा सस्त्र छोडने की प्रेणा मिलेगी और लोग तांत्र की ववस्ता से भी जन्मन की आशा कांख्षाओं की पूर्ति का रास्ता नया विश्वास पैदा करेगा सिक्कीम में छोटा सा राज्य है बहुत कमाबादी है लेकिन उस छोटे से राज्य ने बहुत महत्तो कुण काम किया है बहुत देनी का भविश्व है सिक्कीम प्रदेश हिंदुस्तान के लिए गवरोव देने वाला और्गनिक स्टेट बनने जा रहा है वहां के हर उत्वादम और्गनिक होने वाला है आज पुरे विश्वम है और्गनिक खेत उत्वादम की बहुत बड़ी माँ देने होलिस्तिक हेल्थ केर की चिंदा करने माला पुरा वर्ग है दुनिया में जो मांगो उतना दाम दे करके और्गनिक चीजें खरीदे के लिए कतार में खड़ा है ये ग्लोबल बार्केट को कैप्चुर करने के लिए सिक्किम की किसानों ने जो महनत किये उसको जोड़ करके अगर हम इस उजना को आगे बढ़ाएं तो दूर सुदूर हमाले की गोज में पैटा हुआ सिक्किम प्रदेश कितनी बढ़ी ताकत के साथ उखर सकता है